वैसे मैं कैसी लगती हूँ तुमको?
आप आप बहुत अच्छे लगते हो मुझे।
सच में?
हाँ।
तो दोस्तों, आज हम जानेंगे प्राइम शॉट की वेब सीरीज Malkin Bhabhi के स्टोरी के बारे में। इस वेब सीरीज के स्टार्टिंग में दिखाया गया है कि दो जवान लड़के सोनू और अमन रेंट से एक फ्लैट में रहते हैं और वहां पर एक hot bhabhi भी रहती है जो कि उस फ्लैट की मालकिन रहती है और उसका पति भी रहता है जो दिन भर जॉब करता है और रात में थक कर आता है और भाभी को संतुष्ट नहीं रख पाता। एक दिन दोपहर में भाभी टीवी देखते रहती है, बार बार चैनल बदलती रहती है और बोर हो जाती है, तो उसका करने का मन करता है। तो वो अमन को कॉल करती है और उसे कहती है कि क्या तुम मेरे घर पे आ सकते हो, मुझे थोड़ा तुमसे काम था। अमन झट से भाभी के कमरे में चले जाता है। तो भाभी उसे कहती है कि मुझे ईमेल सेंड करना नहीं आ रहा है, क्या तुम मुझे सिखा दोगे प्लीज। तो अमन लैपटॉप ओपन करके भाभी को ईमेल सेंड करना सिखाता है। तो भाभी कहती है ये तो बहुत सिंपल था, मैं खामोखा तुम्हें तकलीफ दे रही हूँ अमन। तो अमन कहता है कोई बात नहीं भाभी, आप मुझे कभी भी तकलीफ दे सकती है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। तो भाभी कहती है अमन चाय पियोगे? तो अमन कहता है नहीं भाभी, बस ऐसे ही बातें करते हैं ना। तो भाभी कहते हैं मुझसे क्या बात करनी है, क्या तुम मुझे पटाना चाहते हो, तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है क्या? तो अमन कहता है नहीं भाभी, और शायद अब गर्लफ्रेंड की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आप जो मिल गई हो। तो भाभी कहती है मैं कैसी लगती हूँ तुमको? तो अमन कहता है आप बहुत खूबसूरत और कमाल की लगती हो भाभी। फिर भाभी और अमन एक दूसरे के साथ रोमांस करने लग जाते हैं और अमन भाभी को अच्छे से संतुष्ट करता है, भाभी को भी बहुत मजा आता है और भाभी रिलैक्स फील करती है। फिर रात में भाभी का पति आता है तो भाभी कहती है आज मेरी कमर पूरी तरह से टूट गई है, मैं सो जाती हूँ। तो उसका पति कहता है ठीक है। फिर सुबह भाभी का पति काम पर निकल जाता है तो अमन भाभी को इशारा करता है और भाभी के कमरे में जाकर भाभी को सोफे पे ही जोरों से लेता है। अमन भाभी को किसी न किसी बहाने से मिलने की कोशिश करता है। एक दिन अमन भाभी से प्याज लेने के बहाने मिलता है और भाभी के साथ फ्लर्ट करता है। तभी भाभी का पति उन दोनों को देख लेता है और उसे शक हो जाता है। फिर एक दिन अमन और सोनू बैडमिंटन खेलते रहते हैं। तभी भाभी गैलरी में से अमन के साथ नयन मटक्का करती है। उसी वक्त फिर से उसका पति उसे देख लेता है। फिर उसका शक पक्का हो जाता है कि मेरी बीवी का अमन के साथ चक्कर चल रहा है, कुछ तो करना ही पड़ेगा। इसलिए वो सोनू और अमन के कमरे में जाता है और उनसे कहता है कि मैं फ्लैट का रेंट बढ़ा रहा हूँ, पहले पांच हजार था अब दस हजार कर रहा हूँ। तो सोनू कहता है इतना ज्यादा रेंट हम कैसे दे पाएंगे? तो भाभी का पति कहता है देखो रहना है तो रहो, नहीं तो निकल जाओ। तो अमन कहता है ठीक है कोई बात नहीं, हम दस हजार दे देंगे। तब तो भाभी के पति का दिमाग काम ही नहीं करता और उसका शक पूरी तरह से पक्का हो जाता है। फिर वो ऑफिस जाकर अपने कलीग को इस बारे में बताता है। तो उसका कलीग कहता है मेरे पास सोल्यूशन है तेरी प्रॉब्लम का, देख मैं अपने लिए किराए का घर ढूंढ रहा हूँ, तू अपना घर मुझे दे दे, हम दोनों साथ में ऑफिस जाया करेंगे और वो लौंडे भी घर से निकल जाएंगे।
तो भाभी का पति उसकी बात मान लेता है। फिर सोनू और अमन दोनों घर खाली कर देते हैं और भाभी के पति का दोस्त वहां रहने लग जाता है। फिर रात होती है और भाभी को अमन की याद आती है। उसको नींद भी नहीं लगती, इसलिए वो बाहर गार्डन में टहलने निकल जाती है। वहीं भाभी के पति का दोस्त भाभी को देख लेता है और कहता है, अरे भाभी, इतनी रात में आप अकेले क्यों टहल रही हो? तो भाभी कहती है, नींद नहीं लग रही है, बोर लग रहा है, इसलिए थोड़ा टहलने आ गई। तो भाभी के पति का दोस्त हवस भरी नजर से कहता है कि कोई बात नहीं भाभी, अब मैं आ गया हूं ना, आपको बोर नहीं होने दूंगा। और भाभी हंसती है और भाभी के पति के दोस्त से सेट हो जाती है और इसी के साथ वेब सीरीज खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको Malkin Bhabhi की स्टोरी? अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे ही स्टोरीज आपके लिए एक्सप्लेन करते रहे। धन्यवाद।